नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का। आज के प्रवेश में करोड़पति कौन नहीं बनना चाहता है। हर व्यक्ति चाहता है कि मैं खूब पैसा कमाऊं, उस पैसे का सदुपयोग करूं और शान शौकत से रहूं, समाज में मेरा मान प्रतिष्ठा बढ़े और मुझे लोग सम्मान करें। परंतु व्यक्ति के मन का चाहा कार्य नहीं हो पाता है। व्यक्ति जो सोचता है वह नहीं हो पाता है। इसलिए किसी कवि ने कहा है, जो चाहा वह पाया नहीं, जो पाया वह भाया नहीं, जो भाया वह रहा नहीं। अगर आप भी करोड़पति बनना चाहते हैं तो आज आपको एक फार्मूला बता रहे हैं, एक प्रयोग बता रहे हैं। इस प्रयोग को शास्त्रों ने बताया है। हम लोग सनातन धर्मी हैं, शास्त्र, वेदों, उपनिषद, पुराणों के आधार पर चलने वाले हैं, उन्हें मानने वाले हैं, उन्हीं पर विश्वास करते हैं। अगर आप भी सनातन धर्मी हैं, वेद पुराण शास्त्र को मानते हैं तो इस प्रयोग को अवश्य करें। आपकी जो मन की अभिलाषाएं हैं वह अवश्य पूर्ण होंगी। क्या नहीं हो सकता। जैसे कहा गया है, त्रियाचरितम पुरुषो सौभाग्यम दयो न जनात् कुतो मनुष्य। स्त्री का चरित्र, पुरुष का भाग्य देवता भी नहीं जान सकते हैं, मनुष्य क्या चीज है। इसीलिए कहते हैं कर्म करो, कर्म प्रधान विश्व रच राखा। परमात्मा ने कर्म को प्रधान बनाया है, मुख्य बनाया है। आप कर्म करो, परिश्रम का फल परमात्मा अवश्य देगा। तो जैसा कि आप थंबनेल पर देख रहे हैं, सौ रुपये की नोट से बनोगे करोड़पति एक ही रात में, एक ही दिन में। जी बिल्कुल, सौ रुपये की नोट से ही करोड़पति बनोगे। और यह प्रयोग सार्थक भी है, निरर्थक नहीं। इस प्रयोग को अच्छे अच्छे विद्वान, अच्छे अच्छे ऋषि, अच्छे अच्छे मंत्रवेत्ता, मंत्र साधक करते हैं। आप भी इस प्रयोग को करें, करोड़पति कैसे बन सकते हैं। सौ रुपये की सामग्री लगेगी। आप तिल का तेल ले आएँ, मात्र सौ ग्राम कपास ले आएँ, उसका बत्ती बना लें, एक दिया ले आएँ, एक सौ रुपये की एक उसी सौ रुपये में से एक गमछा ले आएँ, बीस पच्चीस रुपये या तीस रुपये की मिलेगी। स्नान ध्यान करके उस गमछे को पहन करके एकांत में जाएं और एक सरसों का तेल ले आएँ, उसी में से ढाई सौ ग्राम, और एक तावा ले आएँ, उस सरसों के तेल का काजल पालें, उसमें थोड़ा सा कपूर मिश्र मिश्र करें, मिला दें कपूर और काजल में कपूर मिला दें, थोड़ा सा लौंग मिला दें। इसके बाद काजल की डिबिया रख लें, तिल के तेल का दीपक जला लें, किसी पीपल वृक्ष के नीचे चले जाएं, उस काजल को सामने रख दें, दीपक भी जला लें। इसके बाद जो मैं मंत्र बता रहा हूँ, इस मंत्र का आप दस हज़ार बार जप कर लें। दस हज़ार बार जप करें, ज़्यादा नहीं करना है आपको, दस हज़ार बार करना है।
ओम ऐं ह्रीं क्लीं मम निधि दर्शय हुम फट स्वाहा। इसी मंत्र को दस हज़ार बार जप करना है। मंत्र की विशेष जानकारी के लिए आप मुझे कॉल कर सकते हैं, मुझसे मार्गदर्शन ले सकते हैं। अब दस हज़ार बार जब जप करेंगे तो आपका ये मंत्र पूर्ण सिद्ध हो जाएगा। पूर्ण सिद्ध का मतलब है आपको इस मंत्र की सिद्धि मिल जाएगी। इसके बाद आपको करना यह है, थोड़ा सा उंगली में काजल लेना है और जो मंत्र आपने सिद्ध किया है इस मंत्र को आप उस काजल को एक सौ आठ बार से अभिनेत्रित करेंगे और काजल को अपनी दोनों नेत्रों में लगाएंगे। नेत्रों में लगाने के बाद जहाँ कहीं भी धन होगा, संपदा होगी, धरती में छुपा होगा, वह आपके सामने उपस्थित हो जाएगा, अर्थात आपको दिखाई देने लगेगा। और आप ही एक ही दिन में, एक ही घंटे में जो जीरो से हीरो बनने का सपना था वह पूर्ण हो जाएगा और आप सौ रुपये की नोट से करोड़पति बन जाएंगे। यह एक बहुत सही पद्धति है, इसको करो और लाभ उठाओ। किसी भी जानकारी के लिए मुझसे संपर्क करो, मैं आपका मार्गदर्शन करूँगा।